कोई सोच भी नहीं सकता वो मैच हो गया इंडिया वर्सेस श्रीलंका का तीसरा टी ट्वेंटी के लंका जीता जिताया मैच हार गया। नौ रन चाहिए थे बारह बॉलों के ऊपर, नौ रन चाहिए थे बारह बॉल के ऊपर। इंडिया के पास जो बॉलर थे स्पिनर बचे नहीं थे, फास्ट बॉलर को मार पड़ रही थी। थर्ड लास्ट ओवर के अंदर खलील अहमद ने बारह रन दिए, पांच वाइड किए। तो सूर्य कुमार यादव जो कि भारत के कप्तान है, उन्होंने एक ब्लफ मारा और रिंकू सिंह को ओवर दिया। रिंकू सिंह वैसे बॉलिंग नहीं करते होते, हालांकि उनको बॉलिंग आती है लेकिन करते नहीं होते। उसने बॉलिंग की, नौ रन चाहिए थे बारह बॉल्स के ऊपर। रिंकू सिंह अपने ओवर की दूसरी बॉल के ऊपर कुशाल परेरा को आउट करते हैं जो कि छियालीस के ऊपर खेल रहे होते हैं। यही नहीं, अभी तक मैच के अंदर लंका इन था। सेकंड लास्ट ओवर तो इनके एक सौ उनतीस के ऊपर चार आउट थे और हुआ क्या कि एक सौ उनतीस के ऊपर पांच आउट हो गए। उसके बाद क्या हुआ, रिंकू सिंह एक और विकेट ले जाते हैं। तब तक स्टिल लंका जीत रहा था, हम सबको यकीन था कि लंका जीत जाएगा। आखिरी ओवर रह जाता है, छह बॉलों के ऊपर छह रह जाता है। लंका के पास चार विकेट हाथ में के अंदर होती है और ऐसा लग रहा होता है कि लंका ये वाला मैच अभी भी जीत जाएगा, क्योंकि इंडिया किससे ओवर करवाता। सूर्य कुमार यादव का ऑप्शन था सिराज का और सूर्य कुमार यादव का ऑप्शन था खलील अहमद का। कोई और कप्तान होता वो सिराज के साथ जाता, उसने सबसे अच्छी बॉलिंग की थी, लेकिन सूर्य कुमार यादव सिराज के साथ नहीं गए, किसी और स्पिनर के साथ नहीं गए, बल्कि उन्होंने खुद बॉलिंग करना शुरू कर दी। सूर्य ने कभी बॉलिंग की नहीं, सूर्य ऐसा बल्लेबाज खेलता होता है। सूर्य कुमार यादव ने खुद बॉलिंग की और जब उन्होंने पहला बॉल फेंका तो वो अच्छा खासा टर्न हुआ, दूसरे बॉल के ऊपर विकेट मिली, तीसरे बॉल के ऊपर एक और विकेट मिली, उन्होंने हैट्रिक के ऊपर आ गए। और फिर क्या हुआ, दो दो करके डबल लेके लंका ने इस मैच को लेवल कर दिया। हुआ क्या, ये मैच सुपर ओवर के अंदर चला गया और उसके बाद जो हमें देखने को मिला, वाशिंगटन सुंदर ने दो रन के ऊपर लंका को ऑल आउट कर दिया और सूर्य कुमार यादव ने पहली बॉल के ऊपर आके मैच फिनिश करके रख दिया। ऐसा रोमांचक, ऐसा इंटरेस्टिंग, ऐसा दिलकश मैच मैंने बड़े अरसे बाद देखा है। एक हम थे जिन्होंने यूएसए के अगेंस्ट सुपर ओवर के अंदर क्या किया और एक इंडिया वाला सुपर ओवर आपके सामने है कि क्या शानदार किस्म की बॉलिंग की। अभी इंडियन टीम के अंदर ना बुमराह था इस मैच के अंदर, ना अर्शदीप सिंह था, ना जिसे कहते हैं अक्षर पटेल था, ना हार्दिक पांड्या था, इसी के साथ साथ इनका कुलदीप यादव भी नहीं था। उसके बावजूद इनकी बॉलिंग आप देख लेंगे क्या आउटस्टैंडिंग बॉलिंग की है। सूर्य कुमार यादव ने अपने कैप्टनसी का और गौतम गंभीर ने अपने कोच बनने का हक अदा करके दिखाया, शानदार किस्म की परफॉर्मेंस करके दिखाई है। इंडिया ने तीन जीरो से सीरीज को जीता और इंडिया ने एक पाकिस्तान का अच्छा खासा जो रिकॉर्ड था ना उसको भी तोड़ के रख दिया। पाकिस्तान के पास रिकॉर्ड था आठ मैचेस, आठ टी ट्वेंटी सीरीज के अंदर क्लीन स्वीप करने का, और श्रीलंका के खिलाफ जिसे कहते हैं इंडिया ने इस सीरीज को क्लीन स्वीप किया और इंडिया ने नौ मैच नौ सीरीज के अंदर क्लीन स्वीप करके टॉप के ऊपर आ चुकी है। तो मुबारकबाद हो इंडिया को। ये मैच वो मैच तो कभी बोला नहीं जा सकता। इस मैच का जो रियल टर्निंग पॉइंट था वो था रिंकू सिंह का ओवर और दलेर कप्तान बनकर साबित हुए सूर्य कुमार यादव। रोहित शर्मा ने एक ही चीज अच्छी की थी, फ्रंट से लीड करते थे।
सूर्य कुमार यादव भी फ्रंट से लीड कर रहे हैं, शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिली। ये वो मैच है लाखों में जो एक मैच होता है ना, वो वाला मैच है, ये भुलाया नहीं जा सकता। ये मैच जिसको कहते हैं ना हिस्टोरिकल मैच है, और इसको ऐसे रहना भी चाहिए। बड़ा मजेदार मैच हुआ, मजा है देखने का। पूरे आप समझ ले कि अठारहवें ओवर तक लंका जीत रहा था, लास्ट मोमेंट के ऊपर आके लंका कैसे मैच हारा, और ये पूरी सीरीज के अंदर हमें देखने को मिला है।